हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपके लेकर आया हूँ एक दिल्चस और सच्ची कहानी कभी-कभी हमारी जिन्दगी में ऐसा होता है कि हम कोई ख्वाप देखते हैं और अचानक से वो ख्वाप हमारा तहसनेस हो जाता है लेकिन फिर भी जीवन रुपता नहीं है और हमें जिन्दगी में वापस नए सिरे से दूसरी शुरुवात करनी पड़ती है ऐसी ही एक सच्ची कहानी है इस्पैन के एक दस साल के लड़के की जिसने ख्वाप देखा इस्पैन के सबसे बड़े फुटबॉलर बने का और जब उसने अपना यह ख्वाप जाकर अपने पेरेंट्स को बदाया तो उसके इस ख्वाप को पूरा करने के लिए उसके माता पिता ने उसका पूरा सहीओग किया और उसे फुटबॉल की ट्रेनिंग दिलवाना शुरू कर दिया और उसे एक फुटबॉल के कोच के पास लेकर गए फुटबॉल के कोच ने भी उस बच्चे की आँखों में एक क्युनून देखा और उसे यह समझ आ गया कि यह बच्चा कोई साधरन बच्चा नहीं है इसके दिमाग में अपने सपने को पाने के लिए दिन रात एक करने की ताकत है इसलिए उस फुटबॉल के कोच ने भी उस बच्चे को दिन रात मेहनद करके प्रक्षिक्षन देना शुरू कर दिया बच्चे का क्वाप था कि इस्पैन के सबसे बड़े क्लब रियल मेडरीट के लिए वह खेले और देखते ही देखते समय बीटता चला गया और वह बच्चा खेलते खेलते 10 साल से लिकर 20 साल का हो गया और वह एक प्रोफेशनल फुटबॉलर बनने के लिए पूरी तरह से तयार था लेकिन एक दिन जब उसका सेलेक्षन उस क्लब के लिए होने ही वाला था उससे कुछ दिन पहले वह अपने दोस्तों के साथ एक कार में घूंग रहा था और बद किस्मती से उस कार का इतना बेदर्दी से एक्सिडेंट हुआ कि वह बच्चा सीधा हॉस्पिटल में एड्मिट हो गया हॉस्पिटल में उस बच्चे की कंडिशन देखकर डॉक्टर्स ने उस बच्चे के पैरेंट्स को बुलाया और कहा कि आपके बेटे का शरीर कमर के निचले हिस्से से पैरालिसिस हो गया है यानि लक्वा मार गया है अब वह शायद जिन्दी भर चल नहीं पाए यानि खेलना तो बहुत दूर की बात है अब वह बच्चा चलने में भी असमड़ था उसके पैरेंट्स से याब बात सुनकर सदमे में चले गए और रो पड़े उन्होंने जैसे तैसे हिम्मत करके वह बात अपने बच्चे को बताई जब उस लड़के न याबात सुनी तो वह अंदर से पूरी तरह से तूड़ चुका था क्यूंकि वह सपना जो अप इसले दस सालों से अपने दिल और दिमाग में पाल कर बैटा था और जिसके लिए उसने दिन रात तक मेहनत की वहाँ कुछ ही पलों में बिखर कर तहस नस हो गया था लेकिन उस डॉक्टर ने उस बच्चे को यहाँ कहा कि आपको अपने इलाज के लिए लगबग 15 से 18 महीने और हॉस्पिटल में रहना पड़ेगा चाहे आपकी इच्छा हो या ना हो लेकिन यहाँ आपके जीवन के लिए जरूरी है धीरे धीरे जैसे जैसे हॉस्पिटल में दिन बीतते चले गए उस बच्चे ने खुद को वापस फोकस करना शुरू किया और खुद का ध्यान इस जगह पर लगाया कि नहीं मुझे यहाँ पर रुकना नहीं है मेरा जीवन ऐसे खतम नहीं हो सकता मुझे नहीं शिरे से कोई दूसरी शुरूरात करनी है और उस लड़के ने अपना ध्यान फुटबॉल से हटा कर म्यूजिक की तरफ लगाया वह जब भी हॉस्पिटल में खाली समय मिलता लिखना, कविताय लिखना, गाने लिखना, म्यूजिक बनाना, दून बनाना उसने यह सब सुरू कर दिया और आप यकी नहीं मानेंगे कि लगबग पांस साल बाद उस लड़के का एक एलबम आता है Life is on the same जो की बहुत बड़ा सूपर हिट साभित होता है और इस एलबम के लगबग 30 करोड से भी ज़्यादा एलबम और वह लड़का कोई और नहीं जूलियो इगलेशियस था जी हाँ दोस्तों जूलियो इगलेशियस आज के समय में इस्पैन में एक जाना माना म्यूजिक इंडिस्ट्री में नाम है तो यह कान ही हमें सिखलाती है कि जीवन में जब भी कभी हमें यहां लगे कि हम सब कुछ खो चुके हैं हमारा सपना तूट चुका है तो हमें ऐसे ही उदारनों को अपने दिमाग में लाना चाहिए जिनों ने जिन्दगी की नए सीरे से शुरुआत की और उस फिल्ड में उस मुकाम को हासिल किया जिसे वह दूसरे फिल्ड में पाना चाहते थे जीवन ऐसा ही है कभी भी रुकता नहीं है बस हमें अपना नजर्या बदलने की देर है तो यहां थी एक कहानी इस्पैन के जूलियो इगलेसिस की जो कि एक सच्ची कहानी थी जल्दी मिलूँगा मैं आपसे नहीं किसी ऐसी ही प्रेणा दायक कहानी के साथ तब तक के लिए मैं आपका दोस निखिल आपसे विदा चाहूंगा जैहिं